Hello and Jai Hind student, let's begin a very simple chapter, theory of consumer behaviour. हाँ, ये फंडामेंटल चैप्टर है, आगे भी इस कंसेप्ट का बहुत यूज है। सबसे पहले समझेंगे ये कंज्यूमर कौन है। क्या आप और मैं कंज्यूमर हैं? जब मार्केट में स्वयं जाते हैं और अपने पसंद की चीज खरीद करके इस्तेमाल कर लेते हैं। लेट्स अज्यूम आपको चॉकलेट चाहिए, आप स्वयं जाते हैं, चॉकलेट खरीदते हैं और खा लेते हैं। क्या आप कंज्यूमर हैं? या जब आप घर पे ही बैठे हैं और आप अपने ब्रदर को भेज देते हैं, छोटे ब्रदर को भेज देते हैं या सिस्टर को भेज देते हैं और वो आपके लिए चॉकलेट खरीद के लिए आता है और आप फिर उसके बाद कंज्यूम करते हैं, तब आप कंज्यूमर हैं। बताइए। तो अगर आपसे पूछूं कि कंज्यूमर कौन है, तो consumer is a seeker of satisfaction. एक व्यक्ति जो गुड्स या सर्विसेज को कंज्यूम करे for satisfaction of his need is called as consumer. या का मतलब हुआ कि अगर आप अपने लिए गुड्स एंड सर्विसेज खरीद रहे हैं और कंज्यूम कर रहे हैं तो ही आप कंज्यूमर हैं। अगर आप बेचने के लिए खरीदते हैं, प्रोडक्शन पर्पस के लिए खरीदते हैं, तो आप कंज्यूमर नहीं हैं। चलिए, कंज्यूमर तो क्लियर हो गया। तो कंज्यूमर खरीदता क्यों है, कभी सोचा है? हाँ, कंज्यूमर खरीदता है क्योंकि उसको उसमें मिलने वाली होती है utility. Utility want satisfying ability. कोई भी वस्तु आप बुक क्यों खरीदते हैं? क्योंकि बुक में आपके सब्जेक्ट, आपके टॉपिक जो आप पढ़ना चाहते हैं उसका नॉलेज है। कहते हैं ना, आप अगर पेन पेंसिल क्यों खरीद रहे हैं, स्टेशनरी क्यों खरीद रहे हैं? क्योंकि आपको लिखना है उससे। तो जब वस्तु में यूटिलिटी है, आप उसे कंज्यूम कर रहे हैं, है कि नहीं है? अब कोई ऐसी वस्तु जिसमें यूटिलिटी ना हो और आप खरीदते हैं, जवाब है एकदम नहीं। अगर उस वस्तु में यूटिलिटी नहीं है, आप उसे नहीं खरीदेंगे, एक रुपया उसके लिए नहीं देंगे। तो यूटिलिटी से समझना है आज का consumerequilibrium. हाँ, consumerequilibrium दो अप्रोच है, एक कार्डिनल अप्रोच जिसे हम marginalutility अप्रोच के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा है ऑर्डिनल यूटिलिटी अप्रोच या इंडिफरेंस एनालिसिस। आइए, पहला टॉपिक हमको समझना है डिटेल में, आज इस पूरे वीडियो में समझेंगे, पूरे एग्जाम्पल के साथ समझा दूंगा, क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा, पूरा वीडियो देखिएगा बिना चेंज किए। तो consumerequilibrium की बात करने के लिए हमें समझना पड़ेगा कि इक्विलिब्रियम मतलब क्या होता है। तो इक्विलिब्रियम एक ऐसा पॉइंट है where we come to rest, मतलब the tendency to move is not there, मतलब एक स्टेबलाइज हो जाने वाले पॉइंट को कहते हैं consumerequilibrium. तो इक्विलिब्रियम। तो consumerequilibrium क्या है? जब कंज्यूमर किसी सेटिस्फैक्शन लेवल तक पहुंच जाए जहां वो मैक्सिमम सेटिस्फाइड है अपनी गिवन इनकम को स्पेंड करने पर। चलो एक कंज्यूमर के इक्विलिब्रियम की नजर से पढ़ते हैं। A consumer will be equilibrium when he spends his given income on the purchase of different goods in such a way that it's maximizes his maximizes his total utility. जब उसकी यूटिलिटी मैक्सिमम होगी उस सिचुएशन में वो इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा, अर्थात उसी सिचुएशन पे वह रहना पसंद करेगा। तुम्हारी बात करता हूं, तुम्हारे पास है सौ रुपए और तुम्हें उस सौ रुपए में से ही क्या करना है, अपनी गाड़ी में तेल भरवाना है। आज स्कूल की कैंटीन में तुम्हें उस सौ रुपए में से ही कुछ पैसे खर्च करके हाँ कैंटीन का मजा भी लेना है, और आपके पास स्टेशनरी भी नहीं है, हो सकता है पेन पेंसिल कोई आपके पास मिसिंग है, वो भी खरीदना है। तो आप सौ रुपए कुछ इस तरीके से स्पेंड करते हैं कि आपकी जितने भी नीड्स हैं उसको पूरा कर पाए। तो गिवन, गिवन बजट के अंदर आपको क्या करना है, गुड्स एंड सर्विसेज का कंजम्पशन करना है और ऐसा करना है कि आपका सेटिस्फैक्शन मैक्सिमम हो। यही consumerequilibrium है। तो consumerequilibrium को यूटिलिटी अप्रोच से, यूटिलिटी अप्रोच से मेजर करना है। अब ऐसे के लिए यूटिलिटी के लिए एक टर्म यूज किया गया है कार्डिनल अप्रोच, मतलब यूटिलिटी को नापा जा सके विथ गिवन नंबर्स, नंबर देके यूटिलिटी को नाप सकते हैं, ठीक है। तो utility of a commodity can be measured with some quantifiable units. इस यूटिलिटी को हम लोग कार्डिनल यूटिलिटी कहते हैं या marginalutility अप्रोच हम इसे कहते हैं। इस मेथड से हम लोग consumerequilibrium समझेंगे। अब आता है क्वेश्चन कि एक कंज्यूमर मतलब हाउस होल्ड कैसे अपनी यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करता है, मतलब मैक्सिमाइज करता है अपनी टोटल यूटिलिटी। तो बहुत सिंपल है, टोटल यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करने के लिए उसको अपनी इनकम को अलग-अलग कमोडिटीज में स्पेंड करना है, तब तक स्पेंड करना है जब तक marginalutility, कीवर्ड याद कर लीजिए, marginal utility of the last rupee on each commodity is equal. अगर वो दो कमोडिटी खरीदता है तो वो दोनों कमोडिटी के प्राइसेस marginalutility के बराबर तक देना चाहता है, उसके बियॉन्ड नहीं। Marginal utility becomes equal to the price. इस कंडीशन में वो इक्विलिब्रियम आ जाता है। आइए इसको न्यूमेरिकली भी समझेंगे, ग्राफ से भी समझेंगे और आगे डिटेल में देखते हैं। चलिए टर्म्स आ रहे हैं यूटिलिटी। तो utility means want satisfying power of a commodity. जैसे मैंने कहा ब्रेड में क्या यूटिलिटी है जो आप खरीदते हैं, ब्रेड में आपकी हंगर को सेटिस्फाई करने की पावर है, इसीलिए आप ब्रेड खरीदते हैं। सोचिए मार्केट में एक जगह है एक एयर बिक रही है, हम्म, जैसे वो एयर कैसे बिक रही है, किसी ने क्या किया है, एक एयर को माउथ से ही, हाँ मुंह से ही क्या किया, हवा भर करके एक रस्सी में टांग दिया, कहा ये एक, ये जो प्लास्टिक बैग है इसमें मेरी फ्रेश एयर है, खरीद लो। कभी आप खरीदोगे? जवाब है कभी नहीं खरीदोगे, क्योंकि किसी के मुंह की जो, जो इन्फ्लेट की हुई हवा है वो आप नहीं खरीदेंगे। क्यों खरीदेंगे? जब ये फ्री में सारी एयर मिल रही है तो उसकी यूटिलिटी आपके पास नहीं है। समझ गए ना? तो जब आप यूटिलिटी होती है तभी उस चीज को खरीदते हैं। चलो आगे समझते हैं। आपको बहुत प्यास लगी है और आप जहां पर हैं वहां पर pure water, clean water available है, तो आप बिस्लरी की बोतल तब आप नहीं लेंगे। हां वहां लिखा हुआ है टैप के ऊपर प्योर आरओ वाटर, क्या कहते हो? तब भी जाके बिस्लरी की बोतल खरीद लोगे। देखा, तो यूटिलिटी आपकी आपको सेटिस्फाई करती है, आपकी जरूरत पूरा करती है, तभी आप उस वस्तु के लिए प्राइस देने को तैयार हो जाते हो। सेटिस्फैक्शन नहीं होगा, हम प्राइस नहीं देंगे। यहां सेटिस्फैक्शन किसी दूसरी वस्तु से हो रहा है तो हम सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। आइए कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ यूटिलिटी समझते हैं। यूटिलिटी एक सब्जेक्टिव वस्तु है। सर ये सब्जेक्टिव का मतलब होता है, इसका मतलब है person to person, time to time, place to place अलग-अलग हो सकती है। जो चीज आपको यूटिलिटी दे रही है, हो सकता है मुझे यूटिलिटी वो ना देती हो। हाँ, जैसे आपको हो सकता है चॉकलेट पसंद हो, किसी दूसरे व्यक्ति को चॉकलेट ना पसंद हो, उसको केक पसंद हो, हो सकता है उसको पेस्ट्री पसंद हो या कोई अदर ऑप्शंस। तो यूटिलिटी क्या है? सब्जेक्टिव, वो इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करती है। यूटिलिटी इज नॉट मेजरेबल। हाँ, वैसे कुछ इकोनॉमिस्ट हैं जैसे अल्फ्रेड मार्शल, जिन्होंने कहा कि हम यूटिलिटी को मेजर कर सकते हैं बाय गिविंग सर्टेन यूनिट्स। एक इमेजिनरी यूनिट दे दिया गया है यूटिलिटी को मेजर करने के लिए, यूटिल्स, U T I L S. तो कुछ इकोनॉमिस्ट ऐसा भी मानते हैं, बट रियली सही में बताइए, रियल वर्ल्ड में सिचुएशन में बताइए, क्या आप मम्मी को बोलते हैं एक चपाती खाने के बाद मम्मी हमें 10 सेटिस्फेक्शन मिल गई है, और दो चपाती खाने के बाद बोलते हैं मम्मी हमें 18 सेटिस्फेक्शन मिल गई है? क्या कहते हैं? जी नहीं, क्योंकि आप यूटिलिटी को रैंक तो कर सकते हैं, आप यूटिलिटी को बता तो सकते हैं कि कम मिली ज्यादा मिली, रैंकिंग कर सकते हैं। बट आप अगर मुझसे पूछेंगे, हाँ अगर आप पूछेंगे मुझसे कि यूटिलिटी नंबर दी जा सकती है, मैं कहूंगा नहीं, ठीक है। पर क्योंकि आज का टॉपिक हमारा है कार्डिनल अप्रोच, जिसमें हम यूटिलिटी को क्या करेंगे, नंबर देंगे। यूटिलिटी रिलेटिव होती है, अर्थात एब्सोल्यूट नहीं होती है। क्लियर है? यूटिलिटी डिफरेंट फ्रॉम यूजफुलनेस भी होती है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज करते हैं यूटिलिटी और यूजफुलनेस को एक मानते हैं, एकदम नहीं, दोनों अलग-अलग चीजें हैं। यूटिलिटी वांट सेटिस्फाइंग एबिलिटी है, जबकि यूजफुलनेस कोई चीज ऐसी होती है जिसमें यूटिलिटी तो होती है, यूजफुलनेस नहीं होती है। जैसे एग्जांपल है दवा, हाँ मेडिसिन, जो पेशेंट है उसके लिए वो, वो बहुत यूजफुल है, बट वो लेना चाहता है क्या? नहीं। इसका उल्टा कर दीजिए, अल्कोहल कर दीजिए। शराबी के लिए, एक नशा करने वाले के लिए अल्कोहल यूटिलिटी वाला प्रोडक्ट है, बट क्या वो यूजफुल है इसके लिए? जी नहीं। तो इसीलिए यूटिलिटी और यूजफुलनेस को आप कोरिलेट नहीं करेंगे, दोनों अलग-अलग चीजें हैं। आइए, यूटिलिटी का कुछ कोई भी एथिकल कॉनोटेशन नहीं होना चाहिए, अर्थात it does not have anything to do with ethics. Moral values के साथ, लीगल वैल्यूज के साथ यूटिलिटी का कोई रिलेशन नहीं है। समझ गए ना? तो अब आते हैं यूटिलिटी को मेजर करने के लिए एक शेड्यूल समझते हैं, एक ग्राफ देखते हैं। आइए थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये मैं आपके ही एग्जांपल से लेके चलता हूं। लेट्स अज्यूम करते हैं ये एक यूटिलिटी शेड्यूल मैंने बना रखा है आपके लिए पांच चपातियों का। क्या खा रहे हैं आप? लेट्स अज्यूम करते हैं पांच चपाती हम कर रहे हैं कार्डिनल अप्रोच। ये एक कार्डिनल अप्रोच है जिसे हम कार्डिनल अप्रोच के अलावा मार्जिनल यूटिलिटी अप्रोच के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इस अप्रोच की बात कर रहे हैं। इस मार्जिनल अप्रोच में क्या करना है, ये एक पांच चपाती आपके को दी जा रही है। पहली चपाती, हाँ चपाती मतलब रोटी, पहली रोटी में आपको यूटिलिटी मिल रही है दस, सही है। आप बहुत भूख लग रही थी, आपने पहली चपाती खाई, सेटिस्फैक्शन मिली टेन। दूसरी चपाती खाए, आपको सेटिस्फैक्शन ट्वेंटी नहीं मिल रही है। ध्यान दीजिएगा, क्यों? क्योंकि अगर ट्वेंटी मिल रही है तो इसका मतलब है कि सेकंड चपाती में भी सेम सेटिस्फैक्शन मिल रही है, जबकि ऐसा होगा नहीं। सेकंड चपाती, सेकंड चाहे वो सबसे फेवरेट वस्तु ही क्यों ना हो, सेकंड आपका वो केक ही क्यों ना हो, सेकंड आपका वो चॉकलेट ही क्यों ना हो, वो दोबारा खा लीजिए, सेम आपको I am very sure same satisfaction नहीं मिलेगी। क्यों? आपकी यूटिलिटी उस पर कम हो जाएगी। तो देखिए ट्वेंटी की बजाय कितनी हो गई यूटिलिटी? एटीन हो गई है। फिर आपने तीसरी चपाती खाई और आपको यूटिलिटी और बढ़ करके, हाँ थर्टी नहीं है, देखिए ट्वेंटी फोर हो गई है। और चपाती खा ली, जब आप फोर्थ चपाती खा रहे हैं तब तक खाना आपके टॉप तक पहुंच चुका है। हम इसे कहते हैं पॉइंट ऑफ सेटिटी तक पहुंच चुके हैं, अर्थात आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो चुके हैं थ्री पर ही। तो इसीलिए फोर्थ में क्या हो रहा है, फोर्थ चपाती आपको एकदम टॉप तक आ गई है, इसका मतलब आपके पास इसको खाने की अब क्षमता नहीं है। बट सोचिए फिफ्थ खिलानी हो तुमको तो, तब तो चाकू की नोक पे या बंदूक के डराने से ही तुम खाओगे शायद। क्या कहते हैं? क्योंकि यहां तक तो चपाती भरी हुई है, और जब फिफ्थ खाओगे तो खाने के साथ साथ कुछ निकाल भी दोगे। क्या कहते हो? चलो, तो कहना क्या चाहते हैं कि यूटिलिटी कीप्स ऑन डिक्लाइनिंग। ये आपके मेरे साथ हर व्यक्ति के साथ हो रहा है। ये एक फंडामेंटल साइकोलॉजिकल लॉ है, या आप इसको कह सकते हैं फंडामेंटल लॉ ऑफ सेटिस्फैक्शन, जो ये कहता है कि utility derived from consumption of additional unit keep on declining, मतलब यूटिलिटी कम होती रहेगी। जरा देखिए कैसे निकाला ये marginalutility. Marginalutility के लिए फॉर्मूला लगा रहे हैं, total utility TUN minus TUN minus one. मेरी भाषा में अगर इसको याद करेंगे तो मैं बोलूंगा टुन माइनस टुन माइनस वन। हाँ, टुन मतलब समझ गए ना, ये टोटल यूटिलिटी। पहली तो रिपीट कर दीजिए, वन कमोडिटी की रिपीट कर दीजिए। सेकंड कमोडिटी में क्या करेंगे, अब आप सक्सेसिवली माइनस करते जाएंगे, इसीलिए TUN और TUN minus one, that means 18 minus 10, this will give you 8, 24 minus 18 6, 24 minus 4 0, and last 20 minus 24 minus में यूटिलिटी आ गई। तो एक कंज्यूमर, मैं और आप, ये सब पर ही अप्लाई हो रहा है, कॉमन लाइफ में अप्लाई हो रहा है। आप चेक करके देख लीजिए, कोल्ड ड्रिंक पी के देखिए, पहली कोल्ड ड्रिंक पीजिए, क्या कहते हैं वो काला मीठा पानी, वो कार्बोनेटेड काला मीठा पानी, क्या कहते हो? हाँ, आपकी पसंद की कोल्ड ड्रिंक आप पी लिए। पहली कोल्ड ड्रिंक तो आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन देगी, पर अगली और उसके बाद वाली और उसके बाद वाली, हाँ सेम सेम यूनिट कंज्यूम करना है, आपका सेटिस्फेक्शन मैं श्योर हूं कम होगा ही, चाहे वो सबसे फेवरेट ही वस्तु क्यों ना हो। आपके पास दूसरा एग्जांपल दूं, आपके पास नई नई ड्रेसेस हैं, हाँ कई तुमने नई सारी ड्रेसेस खरीद ली हैं, एक नहीं खरीद ली है, तीन चार ड्रेसेस एक साथ खरीद ली हैं, पर एक ड्रेस ऐसी होगी उसमें से जो आपको सबसे ज्यादा पसंद आ रही होगी, क्या कहते हैं, और बाकी ड्रेसेस तुम्हारी अलमारी में चली जाएंगी, पैक हो जाएंगी, और जो तुम्हें पसंद आ रही है वो तुम पहन पहन के घूमते रहोगे, बाकी में यूटिलिटी तुम्हें कम मिलेगी। ये है रियल लाइफ में है हमारे साथ। चलो समझते हैं। तो ये आपने समझा marginalutility कैसे निकालना है, और अगर टोटल यूटिलिटी का फॉर्मूला पूछेंगे तो आप addition of summation of total utility का फॉर्मूला हो जाएगा total utility is equal to summation of marginal utilities. Marginal utilities को एड ऑन करते जाइए तो भी आ जाएगा टोटल यूटिलिटी, या sum total of the utility derived from consumption of a given units. जैसे मेरे केस में गिवन यूनिट से पांच यूनिट्स, पांच चपातियां आपके मैंने थाली में रखी थी, तो इससे जो यूटिलिटी मिल रही है ये आपकी टोटल यूटिलिटी है। और जब मार्जिनल शब्द का इस्तेमाल करेंगे तो एक कीवर्ड याद कर लीजिए, मार्जिनल के लिए कीवर्ड है एडिशनल या वन एक्स्ट्रा, ये कीवर्ड याद कर लेंगे। क्या कीवर्ड है? Additional. Additional utility derived from consumption of additional unit, इसे कहते हैं marginalutility. हाँ, इसे कहते हैं Marginal utility. आइए समझते हैं इसको, अब ग्राफ में प्लॉट कर देते हैं। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इसी को मैं ग्राफ में प्लॉट करने जा रहा हूं। पांच यूनिट्स हैं, ये रहा आपका एक्स एक्सिस में, एक्स एक्सिस में आपका यूनिट है और वाई एक्सिस में आपके पास है यूटिलिटी। कौन सी यूटिलिटी? टोटल यूटिलिटी और marginalutility दोनों यहां पर है, एमयू भी है और टीयू भी है, दोनों इसी में ही है। तो चलिए, ये जो कर्व देख रहे हैं आप, जो आपको इन्वर्टेड दिखाई दे रहा है, हाँ लगता है कि कोई हुड टाइप का बना हुआ है, ये है आपका टोटल यूटिलिटी। और ये जो फॉलिंग कर्व दिखाई दे रहा है, ये लगातार गिरता हुआ कर्व जो दिखाई दे रहा है, ये है आपका marginalutility. तो marginal utility is always falling, हमेशा डिक्रीजिंग होगी। याद रखिएगा, ये एक फंडामेंटल साइकोलॉजिकल लॉ है, सब पर अप्लाई होता है, आप पर, मुझ पर, हर व्यक्ति पर अप्लाई होता है, कॉमन लाइफ में अप्लाई होता है। हाँ, एक्सेप्शंस हैं, मैं हमेशा कहूंगा, बट हम कॉमन कॉमन लाइफ की बात कर रहे हैं। तो अब आप ध्यान से देखिए, ये यूटिलिटी फोर्थ वाले यूनिट पे, ये है पहला यूनिट, दूसरा यूनिट, तीसरा और चौथा। चौथे यूनिट पे आपकी यूटिलिटी क्या हो जा रही है? जीरो हो जा रही है। इस समय जब आपकी marginalutility इस समय मैक्सिमम पहुंच चुकी है, देखिए marginalutility आपकी क्या है इस समय? मैक्सिमम है। ये ये आपको क्या करना है? प्लॉट करना है। मैंने इमेजिनरी तरीके से आपके लिए प्लॉट कर दिया है। अब आप इसमें दोनों में रिलेशन देख लेंगे। हाँ, यहीं से रिलेशन देख लेंगे। पहला रिलेशन यह है कि जब आप देखेंगे कि total utility is total utility is increasing, marginal utility is positive. पहला केस वन कहां तक है? ये यहां तक है, जहां तक marginalutility मैक्सिमम नहीं पहुंच गया है। ये है रिलेशन टू। यहां पर marginalutility जीरो है इस पॉइंट पर, देखिए marginalutility जीरो है क्योंकि वो एक्स एक्सिस को टच कर रही है, और यहां पर टोटल यूटिलिटी अपने मैक्सिमम को अटेन कर गई है। ये है सेकंड रिलेशन। यहां पर देखिए सेकंड रिलेशन बन रहा है इस पॉइंट पर, और इसके बाद क्या हो रहा है कि टोटल यूटिलिटी डिक्लाइन कर रही है और marginalutility नेगेटिव हो जा रही है। टोटल यूटिलिटी के डिक्लाइन होते ही marginalutility क्या हो जा रही है? जीरो के नीचे चले जा रही है। ये है तीन रिलेशंस। आपसे कहेगा गिव रिलेशन या what are the relations between TU and MU, तो आप ये तीनों रिलेशंस बता देंगे, ग्राफ भी समझा देंगे और अब आप शेड्यूल भी बता देंगे। आइए इस lawofdiminishingmarginalutility को समझें। तो इस लॉ को फंडामेंटल लॉ ऑफ सेटिस्फैक्शन या मैंने कहा फंडामेंटल साइकोलॉजिकल लॉ कहते हैं, क्योंकि इस लॉ से ही, इस लॉ से ही ये concept, cardinal utility concept derive हो रहा है। कह सकते हैं ये इसका फाउंडेशन स्टोन है। किसने दिया था? जर्मन इकोनॉमिस्ट एच एच गूसन ने। हाँ, इन, इन्होंने इसको डिराइव किया था, स्टार्ट किया था, पर इसको पूरा कंप्लीट किसने किया? एल्फ्रेड मार्शल। हाँ, Alfred Marshall, father of wealth concept of economics. चलिए, क्या है ये लॉ? तो अगर आप इसके नाम पे ही पढ़ें तो आपको नाम क्लियर हो जाएगा। अभी आपने देखा भी था कि जैसे जैसे आप एडिशनल गुड्स कंज्यूम कर रहे हैं, आपकी additional utility, marginal utility keeps on declining कर रही है। बस यही है, यही है लॉ ऑफ डिमिनिशिंग। ये देखिए, इसको वर्ड्स में लिख सकते हैं। The law states that as the amount consumed of a commodity increases, तो जैसे जैसे अमाउंट कंज्यूम इंक्रीज करेंगे, other things being equal, the utility derived by the consumer from additional unit goes on declining, goes on decreasing. बस यही है। चलिए, क्या-क्या अजम्पशंस होने चाहिए इस मार्जिनल यूटिलिटी के, मार्जिनल यूटिलिटी को समझने के लिए? क्या ये सब पे अप्लाई होता है? मैंने कहा नहीं। क्या रेयर पेंटिंग्स की बात करूं, पैसे की बात करूं, जो लोग पैसा अर्न करना चाहते हैं, जितना पैसा कमा लेते हैं उसकी भूख और बढ़ जाती है। क्यों? मुकेश अंबानी अंकल से बोलो कि अंकल मेरे पास जरा 5000 करोड़ रखा है, चाहिए क्या आपको? तुरंत तुम्हारे घर आ जाएंगे, बेटा दे दो, हमें तो इस बिजनेस में और लगाना है। क्या कहना चाहते हैं? पैसे की भूख, अर्निंग मनी या collection of rare paintings, art work, craft work, क्या कहते हैं? जितना कलेक्ट कर लेंगे उतना सेटिस्फेक्शन और बढ़ेगी, घटेगी नहीं। तो इसीलिए ये लॉ सब जगह अप्लाई नहीं होता है, कुछ तो इसके अजम्पशंस हैं। पहला अजम्पशन क्या है, आइए समझते हैं। तो all the units of the commodity must be identical. जो आप यूनिट कंज्यूम कर रहे हैं, मेरे केस में तो चपाती दिया था मैंने, तो चपाती अगर आप इतनी छोटी-छोटी खाएंगे चपाती, हाँ इतनी छोटी-छोटी चपाती खाएंगे, चपाती का बेबी चपाती खाएंगे, तब तो आप 10 भी खा जाएंगे तो भी आपको सेटिस्फेक्शन कम नहीं होगी। तो चपाती का एक स्टैंडर्ड साइज होना चाहिए और वो एक जैसी होनी चाहिए ऑल रिस्पेक्ट में, साइज में, कलर में, डिजाइन में, क्वालिटी में। भाई आप पहली चपाती सादी खा रहे हैं और दूसरी चपाती जो है वो पनीर पराठा खा रहे हैं, तब तो आपको सेकंड वाला ज्यादा सेटिस्फेक्शन दे देगा। इसीलिए कह रहा हूं कि आपकी जो यूनिट्स होनी चाहिए जो आप कंज्यूम कर रहे हैं, जैसे मेरे केस में 5 चपाती थी, पर पांचों चपाती एक जैसी होनी चाहिए, समझ गए? साइज में, डिजाइन में, कलर में, क्वालिटी में। और यूनिट्स मस्ट बी स्टैंडर्ड। जैसे मैंने कहा कि आप जब चपाती की बात कर रहे हैं तो चपाती एक स्टैंडर्ड साइज की होती है, ऐसा नहीं इतनी छोटी को आप चपाती बोल देंगे, ना ना ना, उसको आप चपाती नहीं कह सकते। और there must be no change in the taste, और उस कंजम्पशन के दौरान आपका टेस्ट चेंज नहीं होना चाहिए।
मतलब कोई चीज ऐसी ना हो कि आपको टेस्ट ज्यादा अच्छी लगने लगे तो फिर आप लॉ तोड़ देंगे। और क्या हो सकता है, there must be no change in the price of the substitute goods. अगर उसका सब्स्टिट्यूट सस्ता मिलने लगेगा तो आपका ध्यान, आपकी पसंद सब्स्टिट्यूट गुड्स में चली जाएगी, या सब्स्टिट्यूट बहुत महंगा हो जाएगा तो ये गुड्स आपको और अच्छा लगने लगेगा क्योंकि सस्ता मिल रहा है ना। और कंज्यूमर क्या करता है, यूटिलिटी को मेजर कर लेता है। ये अजम्पशन है, याद रखिएगा, रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं है। और कंज्यूमर एक रैशनल कंज्यूमर है, मैं और आप तो रैशनल हैं ही। वो जो डिसीजन लेते हैं सोच समझ के, वो जो यूटिलिटी के हिसाब से खरीदते हैं सामान, मैं और आप तो यही करते हैं, यूटिलिटी देखते हैं तो सामान खरीदते हैं, वरना नहीं खरीदते हैं। और लास्ट में एक और अजम्पशन है कि marginal utility of money is constant, जिसे हम कहते हैं मम। हाँ, मैं इसका यूज अभी बताऊंगा आपको। Marginalutility ऑफ मनी, 10 रुपए की यूटिलिटी 10 रुपए के बराबर होगी, ये इनका कहना है। मतलब 10 रुपया 10 रुपए की ही वस्तु खरीद के देता है, यूटिलिटी ऑफ मनी एक जैसी ही रहती है, ये एक इंपॉर्टेंट अजम्पशन है। चलिए अब आते हैं consumerequilibrium समझते हैं कार्डिनल अप्रोच से, वो भी वन कमोडिटी के केस में है। पहले समझेंगे वन कमोडिटी के केस में, फिर टू कमोडिटी। हाँ, तो इक्विलिब्रियम है क्या? तो मैंने कहा इक्विलिब्रियम एक आइडियल पोजीशन है, एक ऐसी पोजीशन है जहां पर कंज्यूमर चाहता है जाना और उसके बाद वहां से मूव नहीं करना चाहता है। एक सिचुएशन है जहां वो रुक जाना चाहता है। अब consumerequilibrium की बात करेंगे तो मैंने कहा ये सेटिस्फैक्शन का एक लेवल है जहां पर कंज्यूमर अपनी इनकम से मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन डिराइव कर रहा है। क्या अजम्पशन है इसका भी? लगभग आपको lawofdiminishingmarginalutility से मिलता हुआ अजम्पशन मिलेगा। पहला, कंज्यूमर रैशनल है, कंज्यूमर मैक्सिमाइज करना चाहता है यूटिलिटी, ये पॉइंट रिपीट है। दूसरा, यूटिलिटी अप्रोच कहती है कि यूटिलिटी मेजर की जा सकती है, अर्थात कार्डिनल अप्रोच है ये। मैंने पहले ही बताया था कार्डिनल अप्रोच को देने वाले हैं एल्फ्रेड मार्शल जी। उन्होंने कहा था कि यूटिलिटी को हम क्या कर सकते हैं, नाप सकते हैं, मनी के टर्म्स में नाप सकते हैं, नंबरिंग कर सकते हैं, 1 2 3 कर सकते हैं, जैसे मैंने किया था। एक चपाती पे आपको 10 दिया था यूटिलिटी, दो चपाती पे 18 यूटिलिटी दिया था, तो मैंने नंबर दे दिया था, वो नंबर यूटिल था। क्या था? यूटिल। हाँ, इमेजिनरी मेजरमेंट है भाई। आप सामान खरीदने जाते हैं, आलू खरीदने जाते हो फॉर एग्जांपल, हाँ सब्जी खरीदने जा रहे हो, तो सब्जी खरीदते हो तो क्या बोलते हो, भैया 5 किलोग्राम आलू दे दो। अब पेट्रोल भराने जाते हो तो क्या बोलते हो, भैया 2 लीटर पेट्रोल दे दीजिए। तो यूनिट लगा रहे हो कि नहीं, लीटर किलोग्राम। वैसे इसमें क्या मान लिया गया है, अज्यूम्ड यूनिट है यूटिल्स। चलो आगे बढ़ते हैं। lawofdiminishingmarginalutility तो ऑपरेट करेगा ही करेगा। नेक्स्ट है the utility of the each unit of money.
मैंने कहा था marginal utility of money मम will remain constant. मम याद रखिएगा, पैसे की यूटिलिटी मतलब दस रुपए का नोट है तो दस रुपए की ही आपको सेटिस्फेक्शन देगा। ये ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, हाँ, इसकी जरूरत पड़ेगी। और नेक्स्ट पॉइंट है consumer income is given and it will not change, क्योंकि इनकम बढ़ने पर आपकी यूटिलिटी चेंज हो जाएगी, इसीलिए लिखा है इनकम आपकी क्या होनी चाहिए, चेंज नहीं होनी चाहिए। Price of the other commodities मतलब सब्स्टिट्यूट गुड्स भी चेंज नहीं होना चाहिए, टेस्ट प्रेफरेंस भी चेंज नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है आप इसके अजम्पशंस याद नहीं करेंगे। Same assumptions of the law of marginal utility भी लिख सकते हैं, सेम है। आइए समझते हैं consumerequilibrium कहां है। ये consumerequilibrium with the help of schedule, ये रहा आपके पास शेड्यूल और ये रहा आपका एक ग्राफ। पहले समझते हैं कि यूटिलिटी क्या कह रही है। तो अ कंज्यूमर क्या लिख, अ यूटिलिटी मैक्सिमाइजिंग कंज्यूमर, एक ऐसा कंज्यूमर जो अपनी यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करना चाहता है, वो तब इक्विलिब्रियम पे आएगा when he purchases that much quantity, उतनी क्वांटिटी खरीदे जब, जब marginalutility equals price. Keyword याद करिए क्या कह रहा है, तब तक खरीदता रहेगा, तब तक खरीदता रहेगा, उतनी क्वांटिटी खरीदेगा जब marginalutility becomes equal to price, तब तक खरीदता रहेगा। आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। हाँ, एक एग्जांपल से समझते हैं। यहां पर है एक कंज्यूमर एक यूनिट खरीद रहा है, प्राइस फिक्स है, मार्केट में कीमत है उस वस्तु की जो कंज्यूमर खरीदने गया है छह रुपया, सिक्स रुपीज है उसका प्राइस, वो भली मैंगो हो सकता है, चलो एक मैंगो खरीदा छह रुपए का, ठीक, कितनी यूटिलिटी मिल रही है उसको, टेन यूटिलिटी मिल रही है उसको टेन। दो मैंगो खरीद रहा है, यूटिलिटी अब हो जाएगी कम, क्योंकि lawofdiminishingmarginalutility अप्लाई हो रही है। यूटिलिटी टेन के बाद क्या हो गई थी एट, अब एट के बाद अब देखिए क्या होने वाला है, थर्ड यूनिट खरीद रहा है, यूटिलिटी हो गई है सिक्स, और फोर्थ में यूटिलिटी जीरो, अर्थात अब उसको यूटिलिटी मिल ही नहीं रही है, और फिफ्थ में तो यूटिलिटी नेगेटिव है। ये देखिए सारा सेम मैंने कॉपी किया है चपाती वाला, आपने चपाती वाला एग्जांपल मेरा देखा था ना, इससे ऊपर वाला, वही सेम शेड्यूल मैंने यहां कॉपी कर दिया है, पर यहां पे बीच में टोटल यूटिलिटी की जगह प्राइस रख दिया है। तो समझिए प्राइस कितना है, प्राइस तो कांस्टेंट है, ये प्राइस है सिक्स रुपीज। तो अब consumerequilibrium है कहां, जहां पर marginalutility और प्राइस इक्वल है। कहां है देखिए, इस थर्ड यूनिट पे, इस थर्ड यूनिट पे क्या हो रहा है, marginalutility और प्राइस क्या हो जा रहे हैं, इक्वल हो जा रहे हैं। देखिए ध्यान से थर्ड यूनिट को देखिए, ये रहा थर्ड यूनिट, थर्ड यूनिट पे छह रुपया प्राइस है और छह रुपया ही marginalutility. सो आप आ गए consumerequilibrium के पॉइंट पे। अब इससे पहले क्या सिचुएशन है और इससे नीचे क्या सिचुएशन है, तीन ही तो सिचुएशन पैदा होगी। पहली सिचुएशन तो इक्विलिब्रियम आपने बता दिया सर, तो इसके ऊपर क्या हो रहा है? इसके ऊपर देखिए marginal utility is greater than price. इसके ऊपर मतलब अबव दिस थिंग, यहां से लेके यहां तक क्या हो रहा है, इसके ऊपर कंडीशन में इन दोनों में क्या हो रहा है, marginal utility is greater than price. तो जब आपको यूटिलिटी ज्यादा मिलती है, एक कंज्यूमर होने के नाते हम ज्यादा चीज खरीदते हैं क्योंकि हमें यूटिलिटी और चाहिए। एक कंज्यूमर क्या है, सीकर ऑफ सेटिस्फेक्शन है, उसे ज्यादा यूटिलिटी चाहिए तो वो तब तक खरीदेगा। वन खरीदा था सेटिस्फेक्शन दस मिल रही थी, दो खरीदा था सेटिस्फेक्शन आठ मिल रही थी, तो और क्यों खरीद रहा है? क्योंकि अभी भी सेटिस्फेक्शन ज्यादा मिल रही है प्राइस से। प्राइस है छह, सेटिस्फेक्शन मिल रही है आठ, अब यहां पे आके रुक जाएगा। तो इस पॉइंट का नाम ही consumerequilibrium दिया है। अब जरा नीचे आ जाइए, इसके नीचे दो पॉइंट्स देखिए। देखिए यहां पर फोर्थ यूनिट पर, चौथी यूनिट वो नहीं लेना पसंद करेगा क्योंकि फोर्थ यूनिट पे यूटिलिटी इसको मिल रही है जीरो, यूटिलिटी मिल ही नहीं रही है। प्राइस छह रुपया क्यों देंगे? क्या तुम दोगे? क्या आप किसी को पैसा देना पसंद करेंगे जिसमें आपको यूटिलिटी नहीं मिल रही है? तुम्हारा पेट भर चुका है, समझाने के लिए कहते हैं तुम्हारा पेट भर चुका है और तुम्हें कोई कह रहा है भैया खा लो खा लो, बस छह रुपया दे देना, खा लो खा लो। जब पेट तुम्हारा यहां तक भरा हुआ है, खाओगे कहां से? क्या कहते हैं, पैसा दोगे? नहीं दोगे। आई एम टेलिंग यू, नहीं दोगे, क्योंकि आप फुल टू द कैपेसिटी हैं। तो जब marginalutility नहीं मिल रही है, आप क्या करेंगे, प्राइस नहीं देंगे। सिमिलरली आगे और बढ़ जाइए, जब यूटिलिटी नेगेटिव हो जा रही है तो नहीं। तो इन दोनों केस में क्या हो जा रहा है, marginal utility is less than price, so consumer will tend to buy less. Consumer उल्टा क्या करेगा, इस पोजीशन में जाना चाहेगा, जहां पर फिफ्थ यूनिट है वहां से मूव करके वो थर्ड यूनिट तक बढ़ने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो he will tend to buy lesser unit. और यहां पर जहां पे वन था वहां से वो कहां जाना पसंद करेगा, थ्री तक, क्योंकि थ्री क्या है, consumerequilibrium है। पॉइंट थ्री यूनिट थ्री वो बाय करना पसंद करेगा। आइए इसी चीज को, इसी पॉइंट को ग्राफ में भी देखते हैं। ये देखिए, ये है आपका marginalutility फॉलिंग करता हुआ, नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है आपको, marginal utility of the commodity X. ठीक है, यहां रही क्वांटिटी एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में इसका प्राइस है। देखिए जिस पॉइंट पर price marginal utility and price equal हो जा रहा है वो ये पॉइंट है, पॉइंट ई। ध्यान दीजिए प्राइस कांस्टेंट थी मेरे एग्जांपल में, प्राइस ऑफ कमोडिटी एक्स मैंने कहा था सिक्स, मेरे एग्जांपल में प्राइस क्या है सिक्स। तो इस कांस्टेंट प्राइस पे जहां ये दोनों मीट कर रहे हैं वही पॉइंट क्या है, ये पॉइंट है consumerequilibrium का।
अच्छा, इसके ऊपर क्या हो रहा होगा? इसके ऊपर कंज्यूमर को यूटिलिटी ज्यादा मिल रही थी, इसके ऊपर एक तरह से सरप्लस था और इसके नीचे यूटिलिटी कम मिल रही है। ठीक है, ये दोनों situations above six and below six, ध्यान देना है आपको। चलो बढ़ जाते हैं, सिचुएशंस तीनों बता चुका हूं। पहली सिचुएशन जब marginalutility ज्यादा थी, कंज्यूमर क्या करेगा, और बाय करता रहेगा ताकि उसकी सेटिस्फेक्शन और बढ़े, मैक्सिमाइज करने के लिए। और जब दोनों बराबर हो जाएगी, कंज्यूमर वहीं पर रुकना पसंद करेगा, स्टेबलाइज होना पसंद करेगा, क्योंकि उसकी आइडियल कंडीशंस आ गई हैं। और जब उल्टा हो जाए, marginalutility कम हो जाए, तो कंज्यूमर बाय कम करना शुरू कर देगा। तो एक तरह से आपने समझ लिया, marginalutility is a downward, है ना, marginalutility of a consumer is downward attained when marginalutility of commodity X is equal to price of X. Keyword याद कर लीजिए, जब क्या होगा, marginalutility और प्राइस इक्वल हो जाएगा। और याद रखिएगा MUX is marginal utility of commodity X and PX is equal to the price of the commodity X. एक इंपॉर्टेंट रूल यहां पे जो एप्लीकेबल है, जो इस कंडीशन में है, कि वो है lawofdiminishingmarginalutility. मतलब है lawofdiminishingmarginalutility will always operate. That means marginal utility will keep on declining. ये कंडीशंस पूरी होनी ही चाहिए। पहली कंडीशन आपने देख लिया, marginal utility of commodity X will be equal to price of the commodity X. और दूसरा, दूसरा क्या कि lawofdiminishingmarginalutility पे ही ये अप्लाई हो पाएगा। इंक्रीजिंग यूटिलिटी अगर होगी फॉर एग्जांपल, है ना, तो वो अप्लाई नहीं हो पाएगा, फॉलिंग होना ही चाहिए। तो ये तो आपने समझा किस केस में, जब कंज्यूमर एक ही कमोडिटी खरीद रहा है। क्या कंज्यूमर एक ही कमोडिटी खरीदता है? नहीं, नहीं, नहीं। तब अब कंज्यूमर दो या दो से अधिक खरीद रहा हो तो, तो हम पहले दो की बात समझते हैं। When consumer buys two commodities at a time, X और वाई दोनों खरीद रहा है, हम इसे कहते हैं लॉ ऑफ इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी। और भी नाम है इसके, law of substitution, law of maximum satisfaction. इसका मतलब है इस बार कंज्यूमर को एक नहीं दो कमोडिटीज को एक साथ खरीदना है और दोनों में अपनी गिवन इनकम को स्पेंड करना है, और वो ये भी ध्यान देना है कि वो विद इन दी बजट खरीदे, ध्यान से विद इन दी बजट भी खरीदे जो उसकी बजट है, और सेटिस्फेक्शन भी क्या हो, हाईएस्ट हो। चलिए कंडीशंस को पूरा करने के लिए समझते हैं लॉ क्या है। तो ये लॉ कहता है, लॉ ऑफ इक्वी मार्जिनलिटी, कि utility maximising consumer must allocate his income among various commodities in such a way that the last unit of the money spent on each commodity will give him same सेटिस्फैक्शन या सेम marginalutility. कह रहा है कि marginalutility क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए लास्ट यूनिट तक। जब तक हम खरीदते रहेंगे, और हम तब तक खरीदेंगे जब तक हमारी marginalutility क्या हो जाएगी, हमारे सेटिस्फेक्शन के बराबर होगी। प्राइस हम तभी देंगे। चलो देखते हैं, इसको एक एग्जांपल से समझेंगे तब आपको बहुत क्लियर हो जाएगा। हाँ, ध्यान से समझते हैं इसका। सबसे पहला है कि लेट्स अज्यूम करते हैं एक कंज्यूमर के पास दो कमोडिटीज खरीदने का चॉइस है, सिर्फ दो कमोडिटीज है, एक्स और वाई। और अब कंज्यूमर को क्या करना है, अपनी मैक्सिमम यूटिलिटी पानी है, और मैक्सिमम यूटिलिटी पाने के लिए उसके पास है कुछ कंडीशंस। पहली कंडीशन क्या है, कब उसकी consumerequilibrium मैक्सिमम होगा। एक कमोडिटी का तुमने पढ़ा ही था, आइए उसको रिपीट करेंगे। तो जब क्या होगा, कंज्यूमर कोई एक ही कमोडिटी खरीद रहा होगा, लेट्स अज्यूम एक्स खरीद रहा था, तो क्या होगा, तो कंज्यूमर की सेटिस्फैक्शन मैक्सिमम कब होगी, जब उसकी marginal utility of the last rupee spent is equal to the price. मतलब आम भाषा में हम लोग बोलते हैं marginal utility is equal to price. अब क्योंकि उसको एक वस्तु नहीं खरीदनी है, उसको दो वस्तु खरीदनी है, सो दिस डिवाइडेड बाय, ध्यान से देखिएगा, marginal utility divided by the price of the commodity gives you the marginal utility of money. ये जो marginalutility of money है, ये एक कांस्टेंट वैल्यू है। क्या चीज? ये एक कांस्टेंट वैल्यू है। कब आएगी, कैसे आएगी? जब आप क्या करेंगे, marginalutility को प्राइस से डिवाइड करेंगे, एक वैल्यू आएगी, नाम होगा उसका marginalutility of money. तो हमको इस marginalutility of money को क्या करना है, दोनों ही कमोडिटी में, कमोडिटी एक्स में और कमोडिटी वाई में निकालना है। कैसे निकालेंगे? सेम फॉर्मूला है। देखिए, अगर हम कमोडिटी एक्स की बात करते हैं तो फॉर्मूला लग जाएगा marginal utility of money is equal to marginal utility of commodity X divide by the price of X. और इसी तरह से marginal utility of commodity Y निकालना होगा, सेम फॉर्मूला है, marginalutility of money, क्योंकि मैंने कहा मनी की यूटिलिटीज हमेशा कांस्टेंट रहेगी, तो marginal utility of commodity Y divided by the price of the Y. इसका मतलब है जब भी मम निकालना है, क्या, जब भी मम को निकालना है, मम मतलब marginalutility of money निकालनी है, आपको marginal utility divided by price करना है। अब क्योंकि x की बात कर रहे हैं इसीलिए price of x divided by, sorry, utility of x divided by the price of x. और अगर y करेंगे, marginalutility of y करेंगे तो प्राइस ऑफ y से करेंगे। ठीक है, दो बार निकलेगा। ये रहा कौन सी दो बार वैल्यू निकलेगी, ये रही पहली वैल्यू और ये रही दूसरी वैल्यू। दो बार निकालेंगे क्योंकि इस बार कंज्यूमर को दो कमोडिटीज खरीदनी है, सिर्फ एक्स नहीं खरीदना है, एक्स एंड वाई दोनों खरीदना है। आइए अब कंज्यूमर क्या करेगा, ध्यान से समझिएगा। The utility maximising consumer will spend his income on different goods in such a way the marginal utility of each good is proportional to price. Marginal utility will become equal to the proportion of the price. ध्यान से समझिएगा, the consumer will maximize utility when the ratio of the marginal utilities derived from different goods is equal. क्या कहा था? Marginal utility will become equal. अब वो marginal utility of x हो, marginal utility of y हो, दोनों क्या बन जाए, इक्वल बन जाए। आइए इसको समझते हैं। इसे कहते हैं प्रोपोर्शनैलिटी रूल के नाम से। क्या? प्रोपोर्शनैलिटी रूल। चलिए अगर consumerequilibrium in two commodities की बात करें, मतलब consumerequilibrium ऑफ परचेजिंग, एक कंज्यूमर जो एक्स और वाई दोनों खरीद रहा है, तब ये कंडीशन अप्लाई होगी। कंडीशन क्या है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। What is the condition? Condition है marginal utility of money will be equal to marginal utility of commodity X divided by the price of X will be equal to the marginal utility of commodity Y divided by the price of the Y. इसी को कहते हैं हम लोग प्रोपोर्शनैलिटी रेशियो। इसका नाम है प्रोपोर्शनैलिटी रेशियो। क्लियर है? जब क्या होगा, marginal utility divide by price is in proportion. ध्यान दीजिएगा, ये सब होना है, ये इक्वल तो होना है, साथ में हमारा बजट भी ध्यान देना है। हमने अपने इन यूटिलिटीज को इक्वल तो लाना है, किसके, मनी के, के बराबर लाना है, तो हमारा बजट भी क्या होना चाहिए, उतना ही होना चाहिए। Budget spent on the two goods must be equal also. मतलब दोनों कमोडिटी भी खरीदो, एक्स और वाई भी लो, और अपने बजट के अंदर रह के खरीदो। आप अपने बजट का फुल यूटिलाइजेशन कर दो ताकि आपकी सेटिस्फेक्शन क्या हो जाए, फुल आ जाए। आइए इसको एक शेड्यूल से और इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। कंडीशन क्लियर है? ये बेसिक कंडीशन है। क्या कंडीशन है आपकी? ये कंडीशन है और दूसरी कंडीशन है। कंडीशन नंबर वन मैंने बता दी, ये है कंडीशन नंबर वन और ये है condition number two. Condition number two ये है कि आपको जो भी काम करना है with in the given budget काम करना है। ये दोनों कंडीशंस को पूरा करते हैं, एक एग्जांपल से समझते हैं। चलिए, law of equi marginal utility with a numerical example. चलिए अज्यूम करते हैं एक कंज्यूमर है, हाँ तुम हो, एक कंज्यूमर है, आपके पास है चालीस रुपया, बजट कितना है चालीस, फिक्स है, चालीस रुपया ही तुम लेके गए हो बाजार में, और आपको क्या करना है, दो वस्तु ही खरीदनी है, एक नहीं दो वस्तु खरीदनी है। और पहली वस्तु नाम है एक्स, उसकी कीमत है पांच रुपया। ध्यान से सुनिएगा, पहली वस्तु की प्राइस है एक्स और दूसरी वस्तु का प्राइस है ten. Price of X is five rupees and price of Y is ten rupees. ठीक है, ये marginalutility जो है वो यूटिल्स में मेजर की गई है। चलिए, पहली utility marginal utility of X 50, 45, देखिए 5 5 के डिफरेंस पे मैंने बना दिया है, ध्यान से देखिए 5 5 5 5 5 के डिफरेंस पे है, क्लियर है। आइए marginal utility of commodity Y की बात करते हैं। इसको देखिए 80 से स्टार्ट किया है और डिक्लाइनिंग है। ये तो आपको लॉ मालूम ही है कि lawofdiminishingmarginalutility ही इसका फाउंडेशन स्टोन है, याद है ना, कहा था ना फंडामेंटल लॉ है। तो इसमें भी देखिए 10 10 के डिफरेंस में मैंने अप्लाई कर दिया है, 80 70 60 50 40 30, दोनों क्लियर हो गया। ये 5 5 के डिफरेंस पे है, ये 10 10 के डिफरेंस में है, फॉलिंग है, दोनों हो गया। अब हमको निकालना है पहला रेशियो। रेशियो क्या है, हमको डिवाइड करना है marginal utility divided by the price, क्योंकि प्राइस ऑफ एक्स क्या है 5, तो 50 अपॉन 5 आ गया 10, 45 अपॉन 5 आ गया 9। ये रही प्राइसेस, सॉरी ये रहे marginalutility, और आप इसको डिवाइड करते जाइए, 40 डिवाइडेड बाय 5, 35 डिवाइड बाय 5, कहां से आ रहा है वैल्यू, ये रही वैल्यू आपके पास, यहां से आ रही है marginalutility of x. Divide करते जाइए, आपके पास पहला रेशियो आ गया, आ गया। दूसरा आइए, दूसरा रेशियो है M U Y upon P Y. इस बार क्या करना है, marginal utility of Y को डिवाइड बाय 10 करना है। क्यों? क्योंकि प्राइस ऑफ वाई क्या है 10, तो 80 डिवाइडेड बाय 10 आपके पास आ गया 10, सॉरी 8, 70 डिवाइडेड बाय 10 हो गया 7, सिमिलरली 60 एंड सो ऑन। ये सब आपको यूटिलिटी गिवन है, आपको सिर्फ इसको 10 से डिवाइड करके marginalutility का रेशियो निकालना है। हो गया। इसी को कहते हैं प्रोपोर्शनैलिटी रेशियो रूल। क्या इसको कहते हैं? प्रोपोर्शनैलिटी रूल। कब हो ये दोनों इक्वल, क्या है ये दोनों का इक्वल होना जरूरी है। पहला कंडीशन यही था, क्या चीज, कि M U X upon P X का ratio equal to M U Y upon P Y होना चाहिए। ठीक है, तो ये दोनों का इक्वल कब है सर? यहां तो इक्वल नहीं है, पर यहां भी इक्वल नहीं है, पर इसको देखिए, यहां जरा सा देखिए, तो मैं यहां दिखाना चाहता हूं, यहां दोनों इक्वल हैं। कब इक्वल हैं आइए थोड़ा समझते हैं कब दोनों इक्वल हो रहे हैं, क्योंकि जब ये इक्वल होंगे वही कंज्यूमर खरीद पाएगा। और एक और शर्त है खरीदने की, तभी खरीद पाएगा जब ये दोनों इक्वल हैं। कौन? यही था ना पीछे इक्विलिब्रियम की कंडीशन। कंडीशन ये दी थी कि M U X upon P X is equal to M U Y upon P Y, तो यहां पर इक्वल है, साफ साफ दिख रहा है। बट ये भी देखना है कंडीशन नंबर 2 क्या है कि हमारा बजट कितना है। मेरे केस में बजट है 40 रुपया, मैंने तुम्हें 40 रुपया कहा था, तो बजट तुम्हारे पास है 40 रुपया। अब तुमने खरीदा क्या, तीन यूनिट ऑफ एक्स खरीदा, कैसे मालूम चला तीन यूनिट, ये रहा, और वन यूनिट ऑफ वाई खरीदा, क्योंकि यहां पर दोनों इक्वल हैं, ठीक है, खरीदे तो तीन यूनिट ऑफ एक्स, एक्स का प्राइस कितना है, प्राइस ऑफ एक्स है पांच रुपया, ये रहा थ्री इंटू फाइव, और वाई का प्राइस कितना है टेन, वाई की यूनिट है वन, वन इंटू टेन, सो आपका टोटल खर्चा कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। तो क्योंकि आप अपने बजट, आपका बजट है फोर्टी रुपीज, आप फोर्टी रुपीज से कम स्पेंड कर रहे हो, अभी आप इक्विलिब्रियम पे नहीं हो सकते हो, अभी आपके पास और पैसे खर्च करने के लिए हैं। आइए दूसरा देखते हैं, यहां देखिए ये भी इक्वल है, जहां पर ये दोनों सेवन मिल रहे हैं, ये भी सेवन है, है दोनों इक्वल की नहीं? हाँ इक्वल है। सेवन कब हो रहा है? जब four unit, four unit of x, देखिए ध्यान से, एक्स का फोर यूनिट है, एक्स के सामने फोर यूनिट है और वाई के सामने क्या है, टू यूनिट है। तो फोर इंटू फाइव, क्योंकि प्राइस ऑफ एक्स फाइव है, और टू इंटू टेन। समझ गए मैं क्या करना जा रहा हूं, इसके टोटल खर्चे निकाल रहे हैं। फोर यूनिट ऑफ एक्स और टू यूनिट ऑफ वाई को मल्टीप्लाई कर देते हैं उनके प्राइस से, आपका बजट अचीव हो गया। इसका मतलब है कंज्यूमर इस कॉम्बिनेशन पर आकर मैक्सिमम सेटिस्फाइड है, क्योंकि वो दोनों इक्वल भी हैं। किस पॉइंट पर? इस सेवन वाले पॉइंट पर। देखिए सेवन वाले पर जब वो फोर यूनिट ऑफ एक्स खरीद पा रहा है और टू यूनिट ऑफ वाई खरीद पा रहा है, टू यूनिट ऑफ वाई खरीद पा रहा है, इस पे वो दोनों इक्वल हैं, है इक्वल। सो आपका बजट भी अचीव हो जा रहा है और आप इक्वल है। क्या इसके बियॉन्ड भी चेक करना चाहते हैं? आइए एक कंडीशन और देखते हैं इसके आगे। यहां पर देखिए, यहां पर चलिए इसको देखते हैं, फाइव फाइव वाले को देखते हैं, इसको देखते हैं, यहां भी फाइव है, यहां भी फाइव है। आप कहेंगे सर ये भी तो इक्विलिब्रियम हो सकता था, बट जब ये फाइव फाइव यूनिट है, दोनों इक्वल तो है, कंडीशन वन तो पूरी हो रही है, प्रोपोर्शनलिटी रेशियो तो इक्वल हो रहा है, पर आप देखिए आपने एक्स को खरीदा है छह यूनिट, तो अब जैसे ही सिक्स फाइव जा थर्टी, एक्स का प्राइस हो गया थर्टी और वाई का दाम हो गया फोर्टी, क्योंकि वाई खरीद रहे हैं फोर यूनिट, तो आपको सत्तर रुपया है कहां, बजट में कहां है? सेटिस्फेक्शन तो बहुत मिल रही है, मजे तो बहुत आ रहे हैं, पर हमारी बजट के बिहार बाहर है ना। तो जो चीज आपके बजट के बाहर है वो आपको अब सेटिस्फेक्शन तो मैंने कहा आपको शायद हेलीकॉप्टर भी देगा, मर्सिडीज कार भी देगी, पर हमारे बजट में भी तो होनी चाहिए। तो इसीलिए कहना चाहते हैं बजट का भी ध्यान रखना है। तो दोनों कंडीशन सिर्फ किसमें फुलफिल हो रही है, इस वाले कॉम्बिनेशन में फुलफिल हो रही है। हमारा ये कॉम्बिनेशन जब 4 unit of X and 2 unit of Y खरीद रहा है तो कंज्यूमर अपना बजट पूरा 40 रुपीस का यूज कर पा रहा है, पूरा बजट 40 यूज भी हो जा रहा है और वो सेटिस्फेक्शन भी मैक्सिमम डिराइव कर रहा है। सो consumerequilibrium उसी पॉइंट पर है, 4 of X and 2 of Y। क्यों? क्योंकि इस समय दोनों के रेशियोज भी इक्वल हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है उसका बजट भी आ रहा है। अब इसी को ग्राफिकली देखना है तो आइए देखते हैं। ये रहा ग्राफ, दो सेपरेट ग्राफ्स हमने बनाए हैं। पहला ग्राफ है marginalutility रेशियो प्राइस, ये रहा, और यहां पर क्वांटिटी ऑफ एक्स। ध्यान से देखिए, आपके पास रेशियोज बने हुए हैं, आपको ऑलरेडी मालूम है कि marginalutility एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा, देख लीजिए डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व है। सिमिलरली वाई का भी देख लीजिए curve, marginal utility of Y ratio price of Y, again ये कर्व भी देख लीजिए डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व है, ठीक है। क्वांटिटी हमेशा क्या होनी चाहिए आपकी, एक्स एक्सिस में होनी चाहिए, क्वांटिटी एक्स एक्सिस में है ना, एक्स एक्सिस में क्वांटिटी ऑफ एक्स और क्वांटिटी ऑफ वाई। अब देखिए इस पर ये लाइन जो दिखाई दे रही है यही लाइन आपकी इक्वी marginalutility की लाइन है। देखिए यहां पर इस पॉइंट पर x का 4 यूनिट, कमोडिटी x का 4 यूनिट और कमोडिटी y का, कमोडिटी y का 2 यूनिट। यहां पर कंज्यूमर क्या हो जा रहा है, मैक्सिमम सेटिस्फाइड हो जा रहा है। यहां पर दोनों कंडीशन, पहली कंडीशन है marginal utility of commodity X का ratio with price of X, marginal utility of commodity Y with the price of Y is equal to the mum, is equal to the money. पहली कंडीशन भी पूरी हो जा रही है और दूसरा है उसका बजट, दूसरा है उसका कंडीशन उसका बजट, उसका बजट भी जितना है वो उतने के अंदर ही वो तो खरीदेगा, इसीलिए ये दोनों कंडीशन इस पॉइंट पे पूरी है। यहां पर कंज्यूमर हो जा रहा है इक्वी marginalutility. तो इस तरीके से आपने समझा आज consumerequilibrium using cardinal approach या marginalutility अप्रोच। आइए इसकी बुराई भी है, क्या इसमें सिर्फ अच्छाइयां हैं? नहीं नहीं, इस अप्रोच में जिसका नाम हमने पढ़ा कार्डिनल अप्रोच, इसमें कुछ कमी भी है। आइए क्या-क्या कमियां हैं। सबसे पहली कमी है कि कंज्यूमर को marginalutility को नंबर देना, marginalutility को मेजर करना कहां पॉसिबल है? कभी तुम मम्मी को बोलते हो कि मम्मी हम चपाती खा रहे हैं, हमको मिल रही है टेन सेटिस्फेक्शन, मम्मी दूसरी चपाती दीजिए हमको सेटिस्फेक्शन मिलेगी एटीन, क्या कहते हो? बोलते हो क्या? या नंबर दे सकते हो? जवाब है नहीं। रैंक कर सकते हो, ये बता सकते हो कि हमें सेटिस्फेक्शन ज्यादा मिल रही है, कम मिल रही है, बहुत मिल रही है, थोड़ी मिल रही है, ये बोल सकते हो, पर नंबर कहां से दोगे? हाँ, ये एक बहुत बड़ी टेक्निकल समस्या है। मतलब कि marginalutility को मेजर करना शायद मेरे और आपके लिए तो पॉसिबल नहीं है। चलो, कंज्यूमर डिसीजंस सिर्फ प्राइस को देख के होते हैं, इसमें तो सिर्फ प्राइस को ही माना गया है कि marginalutility और प्राइस जहां इक्वल हो जाएंगे वहां पे consumerequilibrium आ जाएगा। ये कहा था ना, वन कमेटी में कहा गया था ना। पर सिर्फ क्या कंज्यूमर इसी से डिसीजन लेता है? क्यों उसकी हैबिट्स, उसका कस्टम, क्या उस पर ध्यान नहीं देता है कंज्यूमर? एकदम ध्यान देता होगा। सिर्फ मनी या इकोनॉमिक कंसिडरेशन नहीं होती है। कंज्यूमर कई बार क्या करता है, चीजें खरीदने से पहले अपनी आदत, जिसको अब नशे की आदत है, जिसको पान पराग की आदत है, गुटखा खाने की आदत है, वो क्या करेगा? वो तो भैया प्राइस बढ़ाओ घटाओ गुटखे का, कितना भी महंगा कर दो, वो तो गुटखा खा के रहेगा। शराबी क्या शराब छोड़ेगा? समझ गया ना? तो यहां पर एक कंज्यूमर सिर्फ प्राइस को नहीं कंसिडर करता है, और हमने इसमें सिर्फ प्राइस को ही एक फैक्टर लिया है, उनकी उनकी हैबिट्स, उनके कस्टम्स, इन पर तो ध्यान ही नहीं दिया है, इसीलिए ये ये अप्रोच काम नहीं आए। और एक और बड़ी समस्या है, हो सकता है कंज्यूमर बेचारा रैशनल ना हो, अर्थात वह हर डिसीजन को पैसे से ना तोलता हो, बेचारा इग्नोरेंट हो। कोई नया लड़का है, कोई नया बच्चा है, मार्केट में गया है, मम्मी ने बोला जाओ सामान खरीद के, सब्जी खरीद के आ जाओ। कभी उसने पहले कभी खरीदा ही नहीं था, सब्जी वाले ने आलू बेच दिया उसको पचास रुपए किलो, बेचारे को मालूम नहीं था, ज्यादा खरीद के चला आया, तब भी पचास रुपए किलो भी ज्यादा खरीद के चला आया, जबकि आलू का दाम, पटेटो का दाम बीस रुपए किलो चलता था मार्केट में। तो वहां पर क्या हो रहा है, कंज्यूमर इग्नोरेंट है, अपने यूटिलिटी को मेजर नहीं कर पाएगा, है ना, उसको पता ही नहीं है बेचारे को मार्केट में क्या चल रहा है, इक्विलिब्रियम अटेन नहीं कर पाएगा। और कभी-कभी कुछ ऐसे गुड्स होते हैं जो बहुत महंगे होते हैं या इनडिविजिबल गुड होते हैं। आपने एक कार खरीद ली, अब कार तो दस पांच नहीं खरीदते हो ना, एक ही खरीदोगे ना कई सालों में, क्या कहते हैं, या महंगी मोटरसाइकिल खरीद ली, अरे आईफोन खरीद लिया, तो एक्सपेंसिव और जो इंडिविजुअल गुड्स होते हैं उसकी marginalutility को ब्रेक करना, है ना, यूटिलिटी ब्रेक करना। जैसे आपने एक चपाती खाई तो यूटिलिटी दस है, दो चपाती खाई तो, तो कई सारे यूनिट्स कंज्यूम कर रहे हैं ना, पर कार कितने कंज्यूम करेंगे, एक ही ना करेंगे बहुत सालों तक। तो जो इंडिविजुअल है उसकी यूटिलिटी को मेजर कर पाना पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि उसको मनी से इक्वेट कर पाना भी संभव नहीं होगा। और लास्ट क्या और लिमिटेशन है और सबसे बड़ी कमी क्या है इस लॉ ऑफ इक्विमार्जिनल यूटिलिटी की, कि कंज्यूमर क्या कर सकता है रियल लाइफ में जब, जब जाता है सिचुएशन में, मैं और आप जो रियल लाइफ को फेस करते हैं, marginalutility ऑफ मनी कहां से कांस्टेंट है, प्राइस की यूटिलिटी कह रहा है, मनी की यूटिलिटी, प्राइस नहीं, मनी की यूटिलिटी कह रहा था कि marginal utility of money is constant. ये एक अनरियलिस्टिक कंसेप्ट है। क्यों? क्योंकि आप जानते ही इन्फ्लेशन की वजह से दस रुपए में अब आप दस रुपए का सामान नहीं खरीद पा रहे हैं। आज कुछ साल पहले आपके मम्मी पापा शायद ये कहते थे कि दस रुपए में तो मैं पूरे घर का सामान खरीद के आता था, दादा दादी कहते होंगे शायद। फिर आज दस रुपए में क्या मिल रहा है? आज दस रुपए में कुरकुरे मिल रहे हैं। शायद आपके लिए भी वो कुरकुरे कम पड़ रहे हैं, है ना? क्या कहना चाहते हैं, मनी की यूटिलिटी इन्फ्लेशन की वजह से क्या कांस्टेंट रह पाई है? जवाब है नहीं। तो ये कंसेप्ट भी, ये अजम्पशन भी इसका गलत हो गया। सो दिस मेक्स कि ये जो लॉ है इक्विमार्जिनल यूटिलिटी वाला, जिसमें हमने कार्डिनल अप्रोच यूज किया था, बहुत कामगार नहीं, बहुत फायदेमंद नहीं है। So this brings to the end of the first part. ये डेडिकेटेड पार्ट था, आपके लिए ही हमने इसको बनाया था। Consumerequilibrium with ordinal approach के लिए आपको इस वीडियो को पसंद करना होगा, अपना कमेंट देना होगा, तभी मैं आपके लिए अगला वीडियो ला रहा हूं। मुझे वेट होगा आपके लाइक का, आपके कमेंट्स का, और तब हम आपके लिए लाएंगे consumerequilibrium using ordinal approach. तैयार हैं आप? मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में। Bye, take care, God bless you.